गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय हिंद। छत्तीसगढ़ के जम्मो बीएड डीएड युवा साथी जो कि हमार वीडियो ला देखता हो, आप सब ला सुप्रभात संगवारी हो। जय सतनाम, राम राम, जय जोहार। साथी हो, हम बाल विकास और शिक्षण शास्त्र के जो वीडियो है एक एक करके क्लासेस ला रहे हैं। सहायक शिक्षक की 100% तैयारी आपको हमारे चैनल से मिलने वाली है। जी हाँ साथियों, हमें बहुत सा, बहुत सारे साथियों का कॉल आ रहा है कि सर पेड क्लास चलाइए। देखिए साथियों, जब आपको कोई क्लास फ्री में मिल रही है, ठीक है, तो आप उसकी अहमियत को नहीं समझते, और जब यही आपको पेड करके देना पड़ा, पैसा फीस देके यदि हम यही क्लास आपको करवाएंगे तो आप 5000 रुपए तक देने को तैयार हो जाते हैं। यही होता है साथियों। तो बिल्कुल हम फ्री क्लास ले रहे हैं, सभी साथी बिल्कुल फ्री में पढ़ सकते हैं, फ्री में पढ़िए, आप ही के लिए हम ये जो क्लासेस हैं चला रहे हैं। तो चलिए सभी साथी एक एक करके तो जुड़ते जाएंगे। आज की जो सेशन है शुरू करते हैं। देखिए साथियों, हावर्ड गार्डनर, इसका जो बुद्धि के सिद्धांत है, बहुबुद्धि सिद्धांत, इसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। ये लगातार cgtet की परीक्षा में आ चुका प्रश्न है, शिक्षक भर्ती के लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत है, तो ये जो 9 है, ठीक है, तो हावर्ड गार्डनर ने 9 बहुबुद्धि जो सिद्धांत है दिया हुआ है, एक एक करके हम इन्हीं को विस्तार से समझेंगे। देखिए, पहला जो सिद्धांत है शाब्दिक भाषाई सिद्धांत। अब यहां शाब्दिक अर्थात शब्द से है, ठीक है, और भाषाई अर्थात भाषा है ना। तो ये जो लिंग्विस्टिक भी बोलते हैं इसको, ये जो भाषाई सिद्धांत कहता क्या है, तो इसके माध्यम से शब्दों और भाषा का ज्ञान होता है। देखो, जो जिस बालक में भाषाई या शाब्दिक जो बुद्धि अधिक होती है उनको शब्द या भाषा का ज्ञान ज्यादा होता है। साथियों, जिन व्यक्ति में इसका विकास अधिक हो वो क्या बनते हैं, तो वकील। देखो, जो ज्यादा बात करते, कहते ना भाई हमारे छत्तीसगढ़ में यह घात लपर है रे, बोलते हैं ना, अर्थात देखो वकील मन गोटकार रहते बोलते हैं ना। जैसे आप घर में देखेंगे है ना कि मैं बोल बोलते हैं ना घर में कि मैं बड़े होके मैं वकील बनिया कहते लइका मन, तह नहीं बने सकस, तह गोट, गोटकार नहीं हस, गोट, गोटकार रथे तीहे वकील बनथे, कहथन ना भाई हमन। तो क्या है, जिसमें भाषाई ज्ञान अधिक हो वो वकील बनते हैं, कवि बनते हैं। देखो, कवि बनने के लिए शब्द रचना बेहद जरूरी है, ठीक है ना। पत्रकार लिखने के भी आप, लिखने के लिए भी आपको भाषाई ज्ञान जरूरी है।
ठीक है, तो जिन बालकों में कहना चाहिए भाषाई या शब्द से संबंधित ज्ञान अधिक हो, वो वकील, कवि, पत्रकार आदि बनते हैं। ठीक है, पहला बिंदु आप सभी साथियों को समझ में आ गया होगा। दूसरे बिंदु पर आइए। देखिए, तार्किक गणितीय बुद्धि, जिसे लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंसी बोलते हैं। ठीक है, अब ये क्या होता है, देखिए इसमें तार्किक योग्यता, गणितीय क्षमता अधिक होती है। देखिए ऐसे बालक जिनमें गणितीय क्षमता जो है, तर्क करने की जो क्षमता है अधिक होती है, उनमें ये तार्किक गणितीय बुद्धि ज्यादा होता है। ठीक है, तो और ऐसे जब बालक आपको दिखने लगे साथियों, देखेंगे आपके घर में, है ना, इसना लइका कई जन मिल जाही, आपन देखिया जब लइका छोटे छोटे रहते ना, तो ओकर काम से आपन जान डारिया कि वो लइका के बुद्धि कति कोति ज्यादा है। कई लइका देखिया, लइका बर गाड़ी मोटर के खिलौना ले रही है ना, खिलौना आप मन ले रही है लइका मन बर, ओला ओला तोड़ दी, तोड़ के जोड़े के कोशिश करते, तो आप मन जान डारिया कि वो लइका मैकेनिकल सेक्टर में, जो मैकेनिकल सेक्टर है वो क्षेत्र में ज्यादा रुचि है ना भाई। तो ये गणितीय और तर्क के क्षेत्र में जेकर ज्यादा रुचि है, ठीक है, वो क्या बनता है, देखो अकाउंटेंट जो बैंक में है, है ना, बैंकर, अकाउंटेंट, साइंटिस्ट जैसे पद को प्राप्त करते हैं। ठीक है, उसी पद में या उसी क्षेत्र में उनकी क्या है, रुचि अधिक होती है। ठीक है साथियों, थर्ड जो बिंदु है, तीसरा देखो क्या है, स्थानिक बुद्धि। अब स्थानिक बुद्धि स्पेटियल या विजुअल, अब ठीक है, विजुअल क्या, देखो अमूर्त तथ्यों के आधार पर मानसिक छवि बनाना ही स्थानिक बुद्धि। अमूर्त, अमूर्त अर्थात जो चीजें दिखाई न दे, है ना, जो चीजें दिखाई न दे वो अमूर्त है, है ना साथियों। तो जिसके बारे में हमें पता भी नहीं है, अर्थात हम जब अदृश्य चीजों के बारे में भी जब हम कल्पना कर लें तो वही किस में आएगा, आपका स्थानिक बुद्धि में आता है। अब अदृश्य चीजों के बारे में कल्पना करने वाला बालक कैसे पता चलेगा, देखो वो क्या बन सकते हैं, मूर्तिकार। आप देखे होंगे साथियों, बिना किसी को देखे कहना चाहिए आंख बंद करके भी वो क्या है, मूर्ति बना लेता है, इतना इंटेलिजेंट होता है, उसमें स्थानिक बुद्धि इतना ज्यादा होती है। चित्रकार बनते हैं, पेंटिंग जो देखिए ना, आर्किटेक्ट अर्थात जो इंजीनियर है, सिविल इंजीनियर है, जो घर वर का नक्शा बनाते हैं, बिना देखे इमेजिन करके वो चीजें वे बना देते हैं। ऐसे बालक क्या है, इसमें स्थानिक बुद्धि अधिक होती है। ठीक है साथियों, हावर्ड गार्डनर के अनुसार बुद्धि के हम प्रकार पढ़ रहे हैं। चौथे प्रकार पर आए तो शारीरिक गतिक बुद्धि।
नाम से स्पष्ट, देखो शारीरिक गति अर्थात शरीर के गति के संदर्भ में इस बिंदु में बात की जा रही है, ठीक है। तो इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, बॉडी नेस्थेटिक काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंटी। देखिए इंटेलिजेंसी, अब इसमें क्या है, शारीरिक गति, अब शरीर की जो गति से संबंधित है, तो यह शरीर को गति देने वाली बुद्धि है। जिन व्यक्तियों में इनका विकास होता है वे या तो अभिनेता बनते हैं, अभिनेत्री, एथलीट, डांसर। देखो अर्थात शरीर के <coughs> हाल डोल, देख शरीर ह कैसे में हाल ही डोल ही, कैसे में हमन शरीर ला अपन हलाबो डोलाबो, है ना भाई। शरीर की जो गति, शारीरिक गति से संबंधित जो क्रिया करते ना, वो शारीरिक गति के अंतर्गत आथे। अब जैसे अभिनेता देख लो आप मन, तो अभिनेता का है, नाचा थे, कूदा थे, अभिनेत्री अभिनेता मन है ना, मस्त नाचते कूदते, शरीर भाई कमर मटकाना, हाथ पैर को मटकाना, इधर उधर करना, है ना, तो ये सब क्या है, शारीरिक ही तो है ना भाई, शरीर को ही तो आप इधर उधर कर रहे हो ना। एथलीट, डांसर, है ना, ये सभी क्या है, शारीरिक से रिलेटेड है। अर्थात ऐसे बालकों में जहां जिसमें शारीरिक गति बुद्धि अधिक होती है, वे एक्टर एक्ट्रेस बनते हैं, एथलीट या डांसर आदि बनते हैं, ठीक है। अभी देखो <coughs> आपका जो एग्जाम में प्रश्न कैसे आएगा, तो एग्जाम में आएगा कि मान लो किसी बालक की रुचि संगीत में अधिक है, या मान लो सीता बड़ा होकर, सीता अपने घर में रहती है तो कुछ ना कुछ गाते रहती है, तो उसमें कौन सी बुद्धि अधिक होगी, इस तरह से ऑप्शन में प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। इसी तरह से प्रश्न पूछते भी हैं, है ना भाई। पांचवा देखो क्या है, संगीतात्मक बुद्धि क्या है, इसे म्यूजिकल इंटेलिजेंसी भी बोलते हैं। अब संगीत नाम से स्पष्ट है, तो यह संगीत में रुचि वाली होती है। जिन व्यक्तियों में इनका विकास अधिक होता है वे या तो सिंगर बनते हैं या एंटरटेनर बनते हैं। देखो <coughs> जिन बालकों में संगीत के क्षेत्र में रुचि हो वो आगे चल के सिंगर बनेंगे, इंटरटेन करने वाले, मनोरंजन करने वाले बनते हैं, है ना भाई। ये तो क्या है, बालक जब बड़े होते जाते हैं तो उनकी बुद्धि से ही हम उनके रुचि का पता लगा सकते हैं। इसीलिए आपने हमेशा देखा होगा साथियों, जो थ्री इडियट मूवी आई है ना, आप सभी ने देखा होगा, लगभग सभी स्टूडेंट उस मूवी को देखते हैं। तो देखिए, कभी भी माता-पिता को बच्चों पर यह थोपना नहीं चाहिए कि ते बड़े होके डॉक्टरेज बनबे या ते बड़े होके इंजीनियरेज बनबे। भाई उसकी रुचि किस क्षेत्र में है, आप उसके ऊपर थोपने के बजाय जब आप मन के लइका हा बाढ़त रही ना, ओला ऑब्जर्व करिहा, रोज अवलोकन करिहा कि ओ लइका के रुचि हा कौन क्षेत्र में है, तो आप मन ला स्वयं आभास हो जाही संगवारी हो कि ओ लइका के रुचि हा कौन क्षेत्र में है और वही क्षेत्र में ओला आगे बढ़ाए के आप मन कोशिश करिहा, ठीक है। तभी का है ओ लइका हा ओ क्षेत्र में बेहतर कर सकते, ठीक है ना। तो चलिए अगले बिंदु पर हम आए। छठवां बिंदु क्या है, देखो अंतर्वैयक्तिक वृद्धि, अब इंटरपर्सनल इंटेलिजेंसी। देखो यहाँ अंतर्वैयक्तिक और अंतःवैयक्तिक ये दो चीजें हैं, इन दोनों में अंतर को आप डिटेल से समझो, नहीं तो आप भटक जाओगे भाई, हम बता रहे हैं। देखो अंतर, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि क्या है, तो इसके द्वारा दूसरे व्यक्ति के साथ कैसे इंटरेक्ट करें या बातचीत करें यह पता चलता है, है ना। अर्थात ऐसे जो बाल, ऐसे जो बालक है जब बड़े होते हैं या इनका विकास जब अधिक होता है तो या तो वे नेता, देखो एक नेता है, एक सामाजिक कार्यकर्ता है, वह समाज में समाज के लोगों के साथ तालमेल बैठाने का प्रयास करता है, अर्थात अपनी बातों को मधुरता से रखने का जो प्रयास करता है, तालमेल बैठाता है, ठीक है। तो ऐसे बालक क्या है जिसमें अंतर्वैयक्तिक बुद्धि अर्थात दूसरों से कैसे बातचीत करना है, जिसमें टेक्निक हो। आप मन सुने हो ये संगवारी हो, है ना, गांव देहात में बोलते ना, ओकर गोठ एक ठन सुहाय कैसे गोठियाथे, एकदम मतलब बात करते तभो बन नहीं लगे, है ना, वो बात बात करने के तरीके होते हैं। आप बोलते हैं ना ओकर बातचीत के तरीका ठीक नहीं है, बहुत घटिया तरीके से बात करते हैं, हम बोलते हैं ना भाई, तो यही है, ठीक है। अर्थात जब दूसरों से अच्छे से बातचीत करने के उनमें क्वालिटी है तो वह अंतर्वैयक्तिक बुद्धि उनमें ज्यादा है। अंतर्वैयक्तिक मतलब दूसरे से बातचीत करना, ठीक है, यहां आप समझना। और अंतः <coughs> एक चीज तो यहीं से आप समझो, अंतः, अंतः मतलब, अंतः मतलब हृदय, हमारे स्वयं की बात हो रही है, ठीक है ना। और अंतर मतलब दूसरे, अंतः स्वयं, अंतर दूसरे। जब दूसरे से अच्छे से बातचीत आप कर रहे हो तो अंतर्वैयक्तिक है। और अंतःवैयक्तिक जब खुद के बारे में जब या खुद से जब बातचीत की जाती है, स्वयं से जब बातचीत की जाती है, तो वह अंतःवैयक्तिक में आता है। इन दोनों चीजों को बिल्कुल आप समझो, छोटी सी अंतर लेकिन बहुत कुछ कह जाती है भाई। और जिन जिन व्यक्तियों में अंतःवैयक्तिक बुद्धि अधिक होती है, अर्थात आप देखेंगे संगवारी हो, सत्संग होते ना, बहुत से हमारे साथी मन विभिन्न प्रकार के सत्संग जो संस्था है ओकर से जुड़े हुई है, चाहे गायत्री परिवार होए, सच्चिदानंद वाला होए या बहुत से है ना भाई। तो देखिए आप वो का है, स्वयं को जानो, स्वयं को समझो, ब्रह्मांड क्या है, यही सब चीजें तो उसमें आप देखेंगे, आप जो भी साथी है ना, तो यही चीजें होता है। अर्थात जो स्वयं के बारे में बातचीत करता है, स्वयं के अंदर की बातचीत करता है, स्वयं के साथ जब बातचीत करता है तो वही अंतःव्यक्ति कहलाता है। और ऐसे बालक क्या है, अध्यात्म के क्षेत्र में जाते हैं, आध्यात्मिक गुरु भी बनते हैं, दार्शनिक भी बनते हैं, है ना, फिलोसफी मन को समझने वाला, है ना भाई, दार्शनिक भी बनते हैं। तो ये होता है अंतःवैयक्तिक और अंतर्वैयक्तिक। जाहिर है इन दो चीजों में अंतर आप अच्छे से समझ गए होंगे। आठवां है प्रकृतिवादी। अब नाम से स्पष्ट है, प्रकृति मतलब ये जो हरे भरे वातावरण जो हमला दिखाई देते ना भाई, वही है तो है प्रकृति, है ना। तो यही प्रकृति की जब बात है तो इस बुद्धि में व्यक्ति प्रकृति के नजदीक होते। देखो ऐसे बालक जिनको प्रकृति से ज्यादा प्यार होता है, ये हरे भरे जंगल, खेत खलिहान, पेड़ पौधे जिला बहुत ज्यादा पसंद रहते है ना। ओकर ओ कैसे पता चलते, ओकर प्रकृतिवादी जो बुद्धि है ना बहुत ज्यादा रहते संगवारी। तो ऐसे लोग क्या बनते हैं, किसान बनते हैं या प्रकृति के जानने वाले बहुत सारे आजकल फील्ड आ गए हैं जी, है ना, वो भी बन सकते हैं, है ना भाई। तो ये है प्रकृतिवादी जो बुद्धि जिनमें अधिक होती है वे बनते हैं। अब अस्तित्ववादी, देखिए अस्तित्ववादी बुद्धि क्या है, तो इस बुद्धि के व्यक्ति हर चीज के अस्तित्व के बारे में सोचते हैं। अब देखो अस्तित्ववादी ये चिंतन ज्यादा करेंगे, हर चीज के बारे में सोचते हैं, बहुत ज्यादा चिंता, अर्थात स्वयं के बारे में सोचने लगेंगे, हर चीज के बारे में, जैसे इस दुनिया में हम क्यों आए, कब आए, हमारा जन्म कैसे हुआ, दुनिया में सबसे पहले कौन आया, तरह तरह के सवाल, है ना भाई। तो जब मन में ऐसे बालक, ऐसे व्यक्ति जेकर मन में इस तरह के जो सवाल रहते ना, वो का बनथे, साधु संत भी बन सकथे। का घर ला त्याग के, घर के मोह माया ला त्याग करके वह सीधा सत्संग चल देथे, हरिद्वार कहूँ कहूँ जाते ना भाई, आप मन सबे जानत हो या कहूँ न कहूँ के सानिध्य में चल देथे वह, है ना, साधु संत बन जाथे, फिलोसॉफर बन जाथे, दार्शनिक वगैरह, है ना भाई। ये अस्तित्ववादी बुद्धि के जो बालक है वो मन मा ये सब जो गुण है देखेला मिलते संगवारी हो, है ना। तो ये तो है इसमें। अब इसके अलावा तो एकक दिन में हमन एकक ही क्लास लेबो साथियों, हम ज्यादा क्लास नहीं लेन। काबर देखा भाई, अभी एकर बर हम कम क्लास लेथन, हमन चारों यूनिट ला तो ऑलरेडी बाल विकास में पूरा कंप्लीट कर दे हन।
लेकिन आप मन कोई भी पुस्तक ला उठा के देखिया शिक्षक भर्ती के संगवारी हो, आप मन ला बस बेसिक नॉलेज ही मिलही, डीप पढ़ना है अलग अलग पढ़े लगी, ठीक है ना। लेकिन हमन अपन चैनल के माध्यम ले आप मन ला हर एक सिद्धांत ला एकदम डीप लेके जाबो, हर एक सिद्धांत ला डिटेल से बताबो, ताकि आप मन के बहुत ही बेहतर तरीके ले समझ में आ जाए, ठीक है। बाल विकास जैसे ही खत्म होही तो हमर दू विषय अउ बची, जेमा एक तो विषय हिंदी हरे और एक विषय जनरल नॉलेज हरे, ठीक है। और ओमा के एक विषय ला लेके चलबो, जो भी विषय ला हमन लेके चलबो संगवारी हो, ठीक है, कोई भी विषय ला हमन लेके चली, दोनों मा एक विषय ला हमन लेके चलबो और ओकरे अंतर्गत स्टडी हमन करवाबो, फिर एक एक करके वो दोनों सब्जेक्ट ला भी जल्दी कंप्लीट करबो। और ओकर बाद में हमर बहुत सारे जो संगवारी है ओ मन वर्ग दू के भी पढ़ाई करबो कहत रहिसे, ठीक है। तो मैं ओ मन ला रिक्वेस्ट करना चाहत हूँ संगवारी हो, ठीक है, रिक्वेस्ट करना चाहत हूँ। देखा आप मन अंग्रेजी ला तो ईच ला पढ़ सकत हा, same to same ditto syllabus है, कोमा कोई अंतर नहीं मिले आप मन ला, है ना भाई। अंग्रेजी ला आप मन ईमेल ले पढ़ लेवा, ठीक है, ग्रामर भी आप मन ला हूबहू मिलने वाला है, ओमा कोई अंतर नहीं मिलने वाला है। दो विषय के तैयारी तो आप मन ला इसने हो गए जी, है ना। तो दो विषय के तैयारी आप मन की इसने हो गए। बात है आप मन ला देखो जनरल नॉलेज भी सेम ही रही और कंप्यूटर भी सेम रही, चार विषय के तैयारी तो आप मन के सेम हो गए। अंग्रेजी और विज्ञान यह दू ठो विषय है जेमा आप मन ला हट के पढ़े बर लगी, थोड़ा अलग पढ़े बर लगी, है ना। तो हमन विज्ञान के भी क्लास ला जल्दी लेबोन और जो गणित के है ओकरो क्लास ला लेबो, ठीक है। आप मन हमारे चैनल के साथ निरंतर जुड़े रहिहा ताकि आप मन ला बिल्कुल निःशुल्क पढ़ाई हमारे चैनल ले होही, है ना। और आप मन से रिक्वेस्ट है हमार जो वीडियो है तेला अपन मित्र यार करा शेयर जरूर करे करा संगवारी हो, और सब्सक्राइब जरूर करवावा, ठीक है। काबर आप मन के यदि सब्सक्राइब करे ले हमार सब्सक्राइबर बढ़ी संगवारी हो तो हमन ला भी अच्छा लगी, और एकर बार अच्छा लगी काबर देखा हमन के पास मा अभी संसाधन उपलब्ध नहीं है, है ना भाई, हमार पास मा संसाधन उपलब्ध नहीं है। संसाधन कहे से का तात्पर्य है, देखा आप मन बड़े बड़े चैनल में जहा तो आप मन ला डिजिटल बोर्ड के माध्यम ले पढ़े बर मिलथे, है ना। हमन सीधा लिखे वाला पढ़ाथन, काबर पढ़ाथन, हमर करा वो संसाधन नहीं है, वही नाम से हमन ला ये सब करना पड़थे।
ठीक है, तो हमन हंड्रेड परसेंट आप मन ला देथन संगवारी हो, एमा कोई दो मत की बात नहीं है। ठीक है, एमा कोई लबारी के बात नहीं है, जो भी है हमन आप मन ला पूरा देथन। जे चीज हमन नोट्स ला आप मन ला दे हन वही नोट्स ला हमन पढ़ात भी हन, और वही ला आप मन पढ़िया और बेहतर नंबर आप मन के जरूर आही। आप मन देखिए साथियों, जैसे ही आप मन के बढ़िया चयन हो जाही तो हमन ला भी बहुत अच्छा लागी, आप मन भी हमरो फील्ड में आ जाहू, एक साथ मिलके हमार राज्य के हमार देश के विकास में संगे संग भूमिका निभाबो। ठीक है ना। तो आज के एक क्लास ला यह समाप्त करबो, अगले दिन फिर नवा चैप्टर के साथ, फिर नवा क्लास के साथ आप मन और हमन एक साथ जुड़बो। तब तक के लिए संगवारी हो हमन ला इजाजत देवा। जय जोहार, जय हिंद, जय सतनाम, जय श्री कृष्णा।